Summary of the story. The Last Leaf summary start with two girls namely Sue and Johnsy. इस स्टोरी के अंदर आपको दो कैरेक्टर मिलेंगे, Sue and Johnsy. Both were artist, दोनों आर्टिस्ट थे, पेंटर थे। Who lived together in a small flat, दोनों एक साथ एक छोटे से फ्लैट में रहते थे। In the month of November, नवंबर के महीने में Johnsy fell critically ill, Johnsy जो है वो पूरी तरह से बीमार पड़ जाती है। शी सफर्ड फ्रॉम निमोनिया, उसको निमोनिया हो जाता है। एंड गोट बेड रिडन, और पूरी तरह से बिस्तर पर ही रहती है। She continuously gazed out of the window, वह हमेशा अपने रूम में जो विंडो होती है उससे बाहर झांकती रहती है। Sue her friend got worried, Sue जो कि जॉन्सी की दोस्त है उसको इस बात से चिंता होती है। एंड कॉल्ड द डॉक्टर, और वो डॉक्टर को बुलाती है। The doctor treated her regularly, doctor उसका लगातार इलाज करता है। But Johnsy Johnsy's condition deteriorated, लेकिन जॉन्सी की कंडीशन बद से बदतर होती चली जाती है। The doctor confirm that Johnsy had no will to live, और डॉक्टर इस बात को कंफर्म करते हैं कि जॉन्सी के अंदर जो जीने की इच्छा है, will to live, वो ही समाप्त हो चुकी है। That was why the medicines were ineffective, और वो इसी को कारण बताता है कि अब उसके ऊपर दवाइयों ने भी असर करना बंद कर दिया है। Johnsy while lying on the bed, Johnsy जब अपने बेड पर लेटी रहती थी, saw an old ivy creeper, ये एक बेल होती है जो सामने जब वो विंडो से झांकती है लेटी लेटी तो दीवार पर एक बेल लगी होती है। Climbing half way up the brick wall opposite to the window, सामने वाली दीवार पर एक बेल चढ़ रही होती है उसके ऊपर और उस पर कुछ पत्तियां होती हैं। The creeper was shedding its leaves in the strong wind, और जो क्रीपर होती है, जो ये बेल होती है, तेज हवा बहने की वजह से इसकी एक एक पत्ती गिर रही होती है। Johnsy in her depressed mind created a thought, depression की वजह से जोन्सी के दिमाग में एक विचार आ जाता है that she would die when the last leaf fall. उसको ये बिलीव हो जाता है कि जैसे ही इस बेल की आखिरी पत्ती भी गिर जाएगी वैसे ही इसकी मृत्यु हो जाएगी, मतलब जोन्सी की मृत्यु हो जाएगी। However Sue was very affectionate, Sue जो थी उससे बहुत प्रेम करती थी।
She told her that she would recover, उसने उसको बताया कि वो ठीक हो जाएगी। And pleaded Johnsy not to look out of the window, और उसने कहा कि अब तुम आगे इस विंडो से बाहर झांकोगे नहीं, क्योंकि वो बेल से कनेक्ट हो गई थी तो तुम वहाँ नहीं देखोगे। But Johnsy was sure that she would die as soon as The Last leaf falls. लेकिन उसका जो बिलीफ था कि वो जैसे ही आखिरी पत्ती गिरेगी वो गुजर जाएगी, वो विश्वास उसका मजबूत होता जा रहा था। She was nervous at the deteriorating condition of Johnsy. Sue जो थी वो जोन्सी की बेकार हालत पर बहुत ज़्यादा चिंतित थी। Sue rushed to the ground, Sue जो है वो ग्राउंड फ्लोर पर जाती है to seek help from sixty year old painter named Behrman. तो नीचे वाले फ्लोर पर एक बेहरमन नाम के एक बूढ़े पेंटर रहते थे जिनकी उम्र साठ साल थी। वो उनके पास चली जाती है। He had a life long dream to paint a masterpiece. Behrman का मतलब साठ साल के बुजुर्ग पेंटर का एक सपना था कि वो अपने मरने से पहले अपना मास्टरपीस मतलब सबसे बेहतरीन जो पेंटिंग है उसको बना करके जाए। She told him about the condition of Johnsy to Behrman. उसने बेहरमन को जोन्सी कंडीशन के बारे में बताया। And her thought about The Last leaf, और उसने ये भी बताया कि वो लास्ट लीफ के बारे में उस बेल के क्या सोचती है। He condemned Johnsy for silly attitude. वो जोन्सी को उसके जो ये बेतुका व्यवहार वो कर रही है इसके बारे में वो उसकी निंदा करता है, उसको समझाता है कि ये ठीक नहीं है। But agreed to paint The Last leaf for Johnsy. लेकिन जब वो एग्री नहीं करती, वो अपना एटीट्यूड नहीं छोड़ती, उसका बिलीफ इतना मजबूत हो जाता है कि वो अब मरेगी ही मरेगी। तो बेहरमन पेंटर ये सोचता है कि वो जोन्सी के लिए एक लास्ट लीफ को पेंट करेगा, ठीक है। और याद रखिएगा कि जो पेंट वाली पत्ती होगी दीवार के ऊपर वो कभी नहीं गिरेगी, वो हमेशा वहाँ पर परमानेंट रहेगी, ठीक है जी। So that she could recover, जिसकी वजह से वो ठीक हो जाए। Next morning Johnsy woke up, अगली सुबह जोन्सी उठती हैं। To her surprise The Last leaf survived in storm, और उसका, उसको सरप्राइज हुआ कि रात तूफान चला था, बारिश आई थी, इस सब के बावजूद भी जो आखिरी वाली पत्ती थी वो टूटी नहीं थी, अभी भी वहाँ पर बेल के ऊपर लगी हुई थी। And it was clinging to the creeper. It survived another storm, और ये एक तूफान को और झेल गई। इन द इवनिंग टू, और शाम के टाइम जो तूफान आया था उसको भी ये झेल गई। Gradually Johnsy started to recover from illness, धीरे धीरे जोन्सी जो है वो रिकवर होने लगती है। Her will to live had cropped up, उसके जीने की इच्छा फिर से जीवित हो जाती है, मतलब वो अब जीने में इंटरेस्ट लेने लगती है। However Behrman died of pneumonia, लेकिन इसी दौरान बेहरमन की मृत्यु हो जाती है निमोनिया की वजह से, क्योंकि उस तूफान में उस रात को उसने वो पेंटिंग बनाई थी और उस रात को बहुत सर्दी पड़ी थी, नवंबर दिसंबर का महीना था और बुजुर्ग वो बहुत ज़्यादा था। इस वजह से जोन्सी की जान बचाने के लिए उसने जो पेंटिंग बनाई थी वो पेंटिंग तो पूरी हो गई थी, लेकिन उस पेंटिंग को बनाते वक्त उसको खुद को ठंड लग गई थी, निमोनिया हो गया था, जिसकी वजह से उसकी मृत्यु हो गई थी। That he caught while painting The Last Leaf in the freezing cold weather, ठंडे मौसम में उसको निमोनिया हो गया था। Sue told the truth to Johnsy about The Last Leaf clinging to the creeper. Sue ने जोन्सी को उस आखिरी पत्ती के बारे में बताया जो उस बेल पर परमानेंट लगी रहती थी। She told her that it was the masterpiece of the old artist Behrman, और शू ने जोन्सी को बताया कि ये बेहरमन का जो उसका सपना था कि वो मास्टरपीस बना करके मरे, उसने अपना वो मास्टरपीस बनाया और ऐसा मास्टरपीस बनाया कि उसने एक बीमार व्यक्ति को एक नॉर्मल व्यक्ति में कन्वर्ट कर दिया। Who lost his life in the process to help her, और उसको ये भी बताया कि बेहरमन ने अपना जीवन तुम्हें बचाने के लिए सेक्रीफाइस किया। To recover from her depression, क्योंकि जोन्सी डिप्रेशन में थी। Thank you very much, take care. जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना। मैं आपको इंस्टाग्राम, ट्विटर और, और फेसबुक पर भी मिलूंगा। Take care.